ये वीडियो BTE UP के स्टूडेंट्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, यानी कि board of technical education Uttar Pradesh Lucknow से जो बच्चे डी फार्मा फर्स्ट ईयर में हैं, डी फार्मा सेकंड ईयर में हैं, ये वीडियो उनके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसी कौन सी स्ट्रैटेजी को अपनाएँ जिससे हमारे BTE UP के जो 2024 में फाइनल एग्जाम्स होंगे तो उसमें हम 90% नंबर अपने पा सकें। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Pharmacy India Live पर। तो हम बात करने वाले हैं कि ऐसे कौन सी स्ट्रैटेजीज को हमें अपनाना है जिससे हमारे BTE UP के फाइनल एग्जाम्स में, चाहे वो डी फार्मा फर्स्ट ईयर है या डी फार्मा सेकंड ईयर है, उसमें हमारे 90% तक मार्क्स आ सके और हम अच्छे से उनके अंदर पास हो सके। अब हमारे मन में सवाल उठता है कि हम एग्जाम में अपनी कॉपी कैसे लिखें, हमें एग्जाम के अंदर कॉपी कैसे लिखनी चाहिए, किन किन स्ट्रैटेजीज को अपनाना चाहिए कि जिससे हम अच्छे से एग्जाम के अंदर पास हो सके, यानी कि जो हमारा BTE UP का फाइनल एग्जाम होगा उसमें हम अच्छे से पास हो सके। तो ऐसी क्या स्ट्रैटेजीज हमारी होनी चाहिए। सबसे पहले अगर हम बात करें कि हमारी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, तो सबसे पहला जो आपको काम करना होगा, आपको ध्यान रखना होगा कि आप जो आंसर शीट के अंदर अपना आंसर अटेम्प्ट करेंगे वो आंसर आपका अट्रैक्टिव होना चाहिए। मतलब कि जैसे ही टीचर की आपके आंसर पर नजर पड़े, वो आपका आंसर जो है अच्छे से देखे कि आपने उसके अंदर एक्चुअल में लिखा क्या है। बेहतर ये रहेगा कि जैसे ही हम अपना आंसर स्टार्ट करते हैं तो उसमें पहले आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, और उस क्वेश्चन के अनुसार अगर आपको लगता है कि उसको हम किस तरीके से अट्रैक्टिव कर सकते हैं तो आप जो है फिर अपनी वो स्ट्रैटेजी अपनाइए। तो चलिए अब देखते हैं कि किस तरीके से अपने आंसर को हमें अट्रैक्टिव बनाना चाहिए जो हमसे क्वेश्चन पूछा गया हो हमारे क्वेश्चन पेपर में।
तो इसमें जो क्वेश्चन लिया गया है ये लिया गया है फार्मेसी इंडिया के डी फार्मा फर्स्ट ईयर के सॉल्व मॉडल पेपर के एचईपी में से, जिसमें जो क्वेश्चन है वो है give the classification of nervous system. तो इसमें जो बच्चे ने आंसर को लिखा है उसने इसको ब्लॉक सिस्टम में लिखा है, यानी कि एक फ्लो चार्ट फॉर्म में लिखा है, जिसमें सारा क्लासिफिकेशन इन्होंने स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर मार्क किया है और इवन एरोज तक बनाई है कि कौन से पार्ट के नीचे कौन सा पार्ट आता है। तो आप सब भी इसी तरीके की टेक्निक यूज करके, इसी तरीके की स्किल्स को यूज करके अपने आंसर्स को और भी अट्रैक्टिव बना सकते हैं। साथ ही साथ इस बच्चे ने प्रॉपर क्लासिफिकेशन अच्छे से शॉर्ट उसमें एक अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, जिससे कि उसको अब फुल मार्क्स मिल जाएगा। तो इसी तरीके की ट्रिक्स को अपना करके, स्किल्स को अपना करके आप भी अपना आंसर और अट्रैक्टिव बना सकते हैं।
तो आपको समझ आया होगा कि किस तरीके से हम अपना आंसर अट्रैक्टिव बना सकते हैं। जैसा कि आप अभी वीडियो में देखे हैं कि हम अपने आंसर को बेसिकली ब्लॉक्स में या हम फ्लो चार्ट के फॉर्म में अपने आंसर को अट्रैक्टिव बना सकते हैं।
उसके बाद आपके मन में सवाल उठता है कि क्या हम हिंदी में अपने आंसर्स लिख सकते हैं, एग्जाम के अंदर क्या हम हिंदी में लिख सकते हैं। अगर मैं बात करता हूं board of technical education Uttar Pradesh Lucknow की, तो आप यहां पर हिंदी के साथ-साथ इंग्लिश के अंदर अपने आंसर्स को अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना होगा कि अगर आप हिंदी में अटेम्प्ट कर रहे हैं तो फिर हिंदी में कीजिए, इंग्लिश में कर रहे हैं तो इंग्लिश में कीजिए। आप यहां पर बाइलिंगुअल भी यूज कर सकते हैं। मान लिया कोई शब्द आपको ऐसा लग रहा है कि काफी कठिन है, उसकी हिंदी नहीं लिख पा रहे हैं, जैसे एक वर्ड आ जाता है आपका प्रोसीजर, कि इसका प्रोसीजर ये होता है इस पर्टिकुलर हमारे कोई से भी लिमिट टेस्ट का, या कोई भी चीज है जो क्वेश्चन के अंदर पूछी गई, तो प्रोसीजर इंग्लिश में लिख दिया और उसके बाद आपने लिख दिया कि यह होता है, ठीक है, तो ये चल जाएगा। लेकिन आपको ध्यान ये रखना होगा कि आप इंग्लिश के अंदर हिंदी इस्तेमाल नहीं कर सकते, जैसे कि हम अपना आजकल सोशल प्लेटफॉर्म्स पे यूज करते हैं कि क्वेश्चन में पूछा गया कि इसकी परिभाषा क्या होती है या इसकी डेफिनेशन क्या है, आप उसके अंदर लिख रहे हैं कि मान लो इस तरीके से, है ना, इस तरीके से अगर आप लेके जाएंगे ये हिंदी एक्सेप्ट हो जाएगी, लेकिन अगर ये वाली हिंदी लिखोगे इंग्लिश के वर्ड्स को यूज करके तो आपकी आंसर शीट कैंसिल कर दी जाएगी, आंसर आपका कैंसिल कर दिया जाएगा। तो इस चीज पर आपको ध्यान देना होगा। आप हिंदी में अटेम्प्ट कीजिए अपने आंसर को, या इंग्लिश में अटेम्प्ट कीजिए, या बाइलिंगुअल लैंग्वेज यूज कीजिए, मतलब कुछ शब्द इंग्लिश के तो कुछ शब्द हिंदी के, ये एक्सेप्टेबल है, ये आंसर आपका जो है वैलिड माना जाएगा अगर इस फॉर्म में लिखा होगा। लेकिन अगर आप अपनी चैटिंग लैंग्वेज यूज करेंगे जो हम अपने सोशल प्लेटफॉर्म्स पे यूज करते हैं तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है, आपको उसके अंदर शून्य नंबर फिर आपको मिलेंगे। उसके बाद आपको ध्यान रखना होगा कि आप जो आंसर जब अटेम्प्ट करते हैं तो उन आंसर्स में आप फ्लो चार्ट या डायग्राम्स बनाएं, है ना। एचएपी का क्वेश्चन पूछा जा रहा है ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में, उसमें कोई क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, कि आपसे रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में पूछा गया, डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पूछा गया, ऑसियस सिस्टम के बारे में पूछा गया, एटसेट्रा। तो उसमें कोशिश कीजिए कि आप वहां डायग्राम बना दें। और कोई दूसरे सब्जेक्ट्स हैं हमारे, जैसे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री हुआ या सूटिक्स हुआ, सेकेंड ईयर में बात करें थेराप्यूटिक्स हुआ या सीपीएम हुआ या एचसीपी, तो वहां पर आपको डायग्राम नहीं मिलेंगे इतने, तो आप वहां पर फ्लो चार्ट बनाइए या फिर आप जो है उनके ब्लॉक्स बनाते चले जाइए कि एक पॉइंट, फिर उसके बाद दूसरा पॉइंट, फिर तीसरा पॉइंट, इस तरीके से। तो आप जो है बेसिकली एक अच्छे वे में अपनी प्रेजेंटेशन दे पाएंगे आंसर की और आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। तो ये स्ट्रैटेजीज आपको अपनानी होगी।
उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि आपका जो आंसर है, जो आप अपना आंसर वहाँ अटेम्प्ट कर रहे हैं आंसर शीट के अंदर, जो आपकी राइटिंग है वो नीट एंड क्लीन राइटिंग होनी चाहिए। कैसी राइटिंग होनी चाहिए? नीट एंड क्लीन राइटिंग होनी चाहिए, एकदम साफ और सुथरी, जो आपको देखने में अच्छी लगे। जैसे एक सैंपल मैंने आपके सामने दिखाया है, इस तरीके से आपकी नीट एंड क्लीन राइटिंग होनी चाहिए। साथ ही साथ जो आपको आंसर शीट मिलती है उसके अंदर आपको मार्जिन भी खींच लेना है। मार्जिन से आपका जो प्रेजेंटेशन है, वे ऑफ प्रेजेंटेशन, वो अच्छा लगता है, क्योंकि आपको जो आंसर शीट मिलेगी उस पर एज सच कोई मार्जिन नहीं है, ठीक है। तो आप मार्जिन बना लीजिए अगर मार्जिन नहीं है आंसर शीट पे, और उसके बाद फिर अपना आंसर अटेम्प्ट कीजिए। इस तरीके से अगर आप नीट एंड क्लीन राइटिंग करेंगे अपनी बिल्कुल साफ और सुथरी, तो आपका वे ऑफ प्रेजेंटेशन अच्छा होगा और आपको अच्छे मार्क्स भी वहां पर मिलेंगे उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो आप अपनी अच्छे से साफ सुथरी neat and clean writing answer के अंदर लिखकर आ रहे हैं। उसके बाद आपको ध्यान रखना होगा कि आपको रेड पेन और ग्रीन पेन यानी कि लाल और हरा पेन जो है उसका इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपने गलती से रेड या ग्रीन पेन का इस्तेमाल कर लिया तो वो आपका फिर आंसर एक्सेप्टेबल नहीं माना जाएगा। हो सकता है कि कॉपी ही आपकी जो है कैंसिल कर दी जाए। तो आपको ध्यान रखना है कि आप अपना ब्लू पेन इस्तेमाल करें और ब्लैक पेन इस्तेमाल करें। मोस्टली ब्लू पेन ही हमें यूज करना चाहिए। और जो जो आपका इंपॉर्टेंट है कि आपको उस आंसर के अंदर ये बताना है कि उस पर्टिकुलर पॉइंट पर ही टीचर का जो है नजर जाना चाहिए, तो उसको आप अंडरलाइन कर लीजिए, ठीक है, उसको अंडरलाइन कर लीजिए। और ध्यान रहे लाल और हरे पेन का तो आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, साथ ही साथ आपको वहां पर ओवर राइटिंग भी नहीं करनी है कि आप वहां पर ओवर राइटिंग कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने यहां पेन लिख दिया, उसके ऊपर फिर से आप पेन लिखने की कोशिश कर रहे हैं कि बोल्ड हो जाए, तो वो आपका एक्सेप्टेबल नहीं होता है, वो फिर माना नहीं जाता है वैलिड, ठीक है। और ध्यान रहे आपका फॉर एग्जाम्पल जो आप वहां पर लिख रहे थे कि एक पर्टिकुलर डेफिनेशन या कोई सेंटेंस और वो उसमें कुछ गलती हो जाए, ठीक है, तो आप उसको या तो इस तरीके से सिंगल लाइन से काट दीजिए, ठीक है, या फिर आप उसको नॉर्मली इस तरीके से काट दीजिए, ठीक है। लेकिन अगर आप उसमें इस तरीके से करते हुए चलेंगे या फिर ऐसे ऐसे कर देंगे तो वो चीज गलत है, वो फिर आपका वे ऑफ प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं माना जाता। आपको अपने आंसर्स को अट्रैक्टिव बनाना है, वे ऑफ प्रेजेंटेशन अच्छा देना है और अच्छे मार्क्स चाहते हैं कि जो इन्विजिलेटर्स हैं, टीचर्स हैं, चेक करेंगे वो अच्छे मार्क्स दें, तो आपको अपनी कॉपी एक अच्छे तरीके से लिखनी होगी। ये स्ट्रैटेजीज आपको अपनी आंसर शीट के अंदर, आंसर कॉपी के अंदर अपनानी होगी, तभी आप अच्छे से पास हो सकेंगे, अच्छे मार्क्स आपको तभी मिलेंगे। उसके बाद आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स सॉल्व करने हैं।
अब मन में आपके सवाल आता है कि हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कैसे करें, तो उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स सॉल्व करने होंगे जो आपके बीटीयूपी में पहले पेपर हो चुके हैं। जैसे 2023 के पेपर सॉल्व कीजिए, 2022 के पेपर सॉल्व कीजिए। अब आपके मन में तुरंत सवाल आ जाएगा कि हमारे पास तो इनकी अवेलेबिलिटी नहीं है, तो हम कैसे जो है अपने प्रीवियस ईयर के पेपर्स को सॉल्व करें। तो घबराइए नहीं, आप डाउनलोड कीजिए Pharmacy India mobile app from the Google Play Store. उसके अंदर आपको डी फार्मा फर्स्ट ईयर और डी फार्मा सेकेंड ईयर के आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स मिल जाएंगे। उनके माध्यम से आप अपनी प्रैक्टिस अच्छे से कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको वहां पर मॉडल पेपर्स भी मिल जाएंगे जिसके जरिए आप अपनी प्रैक्टिस और अच्छे से कर सकते हैं। हर एक सब्जेक्ट का मॉडल पेपर आपको मिल जाएगा, चाहे वो डी फार्मा फर्स्ट ईयर है या वो डी फार्मा सेकेंड ईयर है। और हर मॉडल पेपर के अंदर आपको तीन सेट मिलेंगे जिससे आप अपनी तैयारी और अच्छे से कर सकते हैं। और मॉडल पेपर आपका बायलिंगुअल लैंग्वेज में है, हिंदी और इंग्लिश, तो आपको लैंग्वेज से भी कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद आपको ध्यान रखना होगा, उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि आप एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस करें। जो हमारे एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं उनकी भी प्रैक्टिस करें, क्योंकि आपका जो बीटीयूपी का एग्जाम होता है उसके अंदर आपके 20 नंबर में वेरी शॉर्ट आंसर्स आते हैं। क्या आते हैं? वेरी शॉर्ट आंसर्स लिखने के लिए आते हैं, जिसमें 10 के करीब तो आपके एमसीक्यू होते हैं और 10 के करीब आपके या तो ट्रू फॉल्स हो जाते हैं या फिलिंग द ब्लैंक्स हो जाते हैं। ठीक है, तो 20 नंबर के वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं। अब आप अपने एमसीक्यूज की प्रैक्टिस भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Pharmacy India Live, उस पे आपको हर एक चैप्टर के एमसीक्यूज वहां पर मिल जाएंगे, हर एक सब्जेक्ट के, जिससे आप अपनी तैयारी और अच्छे से कर सकते हैं और बेहतर तरीके से कर सकते हैं और आप अच्छे मार्क्स स्कोर करेंगे अपने बीटीयूपी के फाइनल एग्जाम्स में। और सबसे अहम बात आपको जो ध्यान रखना होगा वो ये रखना है कि आप अपना सिलेबस जरूर देखें। जो आपका सिलेबस है, डी फार्म फर्स्ट ईयर है या डी फार्म सेकेंड ईयर है, तो आपको सिलेबस अपना जरूर देखना होगा। उसी से आपको पता चलेगा कि आप कितना पढ़ चुके हैं या कितना नहीं, कितना पोर्शन कवर कर लिया, कितना रहता है। तो आपकी एक चेक लिस्ट बनती चली जाएगी सिलेबस पे। For example D pharma first year में है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, उसके अंदर आपके तेरह चैप्टर हैं, कितने चैप्टर हो गए हैं उस पर आप राइट लगाते चले जाएंगे, जितने बच जाएंगे फिर आप उसके अनुसार अपनी जो है पढ़ाई करेंगे, अपना टाइम यूटिलाइज करेंगे। तो सिलेबस को जरूर देखें, सिलेबस के बिहाफ पे ही आप अपनी एक तैयारी बहुत अच्छे से कर पाएंगे। उससे आपको पता चलेगा कि आपका कितना पोर्शन रह गया है, अगर बचा हुआ होगा तो फिर आप अपना समय, अपना जो टाइम है उसको अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे।
अब हमारे मन में सवाल ये चलता है कि तैयारी कहां से करें, कैसे हम अपनी पढ़ाई करें जिससे हम अच्छे नंबरों से 90% तक हम अपने अच्छे नंबर ला सके और बीटीयूपी फाइनल एग्जाम्स में अच्छे से पास हो सके। मन में सवाल आ जाता है कि नोट्स कहां से बनाएं जिससे कि हम उनको एग्जाम टाइम पे अगर पढ़ेंगे तो हम इजीली आंसर्स को समझ सकेंगे और फिर अपना हम जो है प्रेजेंटेशन दे आएंगे, मींस कि हम आंसर अच्छे से लिख आएंगे। तो घबराइए नहीं, परेशान होने की जरूरत नहीं है और आपके इन सभी सवालों के जवाब भी मिलेंगे। Pharmacy India Live लेकर के आया है BTE UP D Pharm first year के लिए कोर्स और साथ ही साथ BTE UP D pharma second year के लिए कोर्स, जिसके अंदर आपको वहां पर वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, मॉडल पेपर्स मिलेंगे आपको बाइलिंगुअल लैंग्वेजेस में हिंदी और इंग्लिश, साथ ही साथ आपको वहां पर एमसीक्यूज मिलेंगे जिससे कि आप अपनी प्रैक्टिस और अच्छे से कर सकते हैं और आपको वहां पर प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिलने वाले हैं। तो ये आप BTE UP D Pharm second year या डी फार्मा फर्स्ट ईयर का कोर्स आप ले सकते हैं। लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, उनके माध्यम से आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपनी तैयारी और अच्छे से कर सकते हैं। जुड़िए हमारे साथ वेरियस प्लेटफॉर्म्स के थ्रू। आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आपको यहां पर Pharmacy India Live YouTube channel पर आपको हर एक अपडेट मिलेगी डी फार्मा से रिलेटेड, स्पेशली बीटी यूपी के एग्जाम से, बीटी यूपी की हर एक इंफॉर्मेशन के संबंधित। साथ ही साथ आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9389516306। इसको सेव कीजिए और सेव करके DPINDIA कैपिटल लेटर्स में टाइप कर कर भेज दीजिए, आप तक लेटेस्ट डी फार्मा अपडेट्स पहुंचते रहेंगे। साथ ही साथ आप हमारा Telegram Channel के साथ जुड़ सकते हैं, इस क्यूआर कोड को आप स्कैन करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं और इन सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, उनके माध्यम से भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अब बीटीयूपी के फाइनल एग्जाम्स में चाहे वो डी फार्म फर्स्ट ईयर है या डी फार्म सेकेंड ईयर है, हम अच्छे नंबरों से ही पास होंगे, क्योंकि डी फार्मा में पढ़ना हुआ और भी आसान, क्योंकि Pharmacy India Live है आपके साथ।